हेलो दोस्तों, welcome to Unblockchain. आज हम अनब्लॉक करने वाले हैं मूविंग एवरेजेस को। दो टाइप के मूविंग एवरेजेस होते हैं, एक है Simple Moving Average और दूसरा होता है Exponential Moving Average. दोनों में फंडामेंटली कुछ डिफरेंसेस होते हैं। इस वीडियो में मैं आप लोगों को एग्जैक्टली जो साइंस है इसके पीछे का वो बताऊंगा, और कब कौन से मूविंग एवरेज को जनरली यूज़ करते हैं। अलग-अलग जो टाइम फ्रेम होता है उस पर आप सेट करते हो मूविंग एवरेजेस को। और एक, एक और फंडा होता है मूविंग एवरेजेस का cross over. For example 10, uh, candles का जो मूविंग एवरेज है और 20 कैंडल्स का मूविंग एवरेज है, जब भी इनका एक क्रॉस ओवर होता है उसके तुरंत बाद एक नया ट्रेंड उस 15 मिनट या 1 घंटे के, अ, टाइम फ्रेम में आपको दिखाई देता है। तो इन सारी चीज़ों को बड़े प्यार से, बड़े अच्छे से डिटेल में कवर करते हैं इस वीडियो में। और थोड़े से मेरे जो वीडियोस रहेंगे ये एकदम डेप्थ तक जाएंगे, तो जिसको भी थोड़ा भी डाउट होता है फंडामेंटल चीज़ें समझने में stockmarket का, तो वो इन वीडियोस से बहुत ज़्यादा बेनिफिट उठा सकता है। और मैं चाहता हूँ कि एकदम आप लोगों का हाथ पकड़ के सारी चीज़ें आपको सिखाऊं, और ताकि फंडा अगर आपका क्लियर है तो आप कुछ भी अपने हिसाब से अपना एक वाइस डिसीजन ले सकते हो मार्केट के अंदर। तो मैं ये नहीं चाहता हूँ कि इंफॉर्मेशन एसिमेट्री कहते हैं ना, कि किसी एक के पास सारा इन्फॉर्मेशन है और जो बेचारे हमारे रिटेल भाई हैं उनके पास इन्फॉर्मेशन की कमी है, नॉलेज की कमी है, अंडरस्टैंडिंग की कमी है, तो वो थोड़े से पीछे छूट जाते हैं। तो मेरा जो बैकग्राउंड है वहाँ पे मूविंग एवरेजेस का मैंने बहुत ज़्यादा यूज़ किया हुआ है, और जब भी मुझे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स करना है या एग्जिस्टिंग, ऑलरेडी एग्जिस्टिंग जो मेरे ट्रेड्स हैं उससे अगर मुझे एग्जैक्ट लेना है तो मूविंग एवरेजेस कैसे हेल्प करते हैं, तो ये सारी चीज़ों को इस वीडियो में हम अच्छे से कवर करेंगे। तो सबसे पहले मेरे पास अभी सेटअप है ट्रेडिंग व्यू के चार्ट्स का। आप यूज़ कर सकते हो ज़ेरोधा या फिर investing डॉट कॉम, कोई भी वेबसाइट जहाँ पे चार्ट्स अवेलेबल हैं। तो कुछ इस तरह से आपका एग्जिस्टिंग कैंडल स्टिक्स का चार्ट दिखेगा। अच्छा, कैंडल स्टिक्स के बारे में अगर आपको जानना है, जो लोग फर्स्ट टाइम इस वीडियो में मुझे देख रहे हैं तो उनके लिए एक चीज़ मैं ये बताऊंगा कि ऑलरेडी एक बहुत ही बढ़िया एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है कैंडल स्टिक्स पे, तो प्लीज़ उसको देखिए इस वीडियो को देखने से पहले, और काफ़ी अच्छा अंडरस्टैंडिंग आपको होगा। तो this is very very basic जो मैं कवर कर रहा हूँ। पेशेंटली अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा ग्रैनुलर लेवल पे, बहुत ही सूक्ष्म लेवल पे आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी बारीकी से, ठीक है। तो जब आप क्लिक करेंगे इंडिकेटर्स पे और आप टाइप करेंगे M A, M A stand for moving average, तो एक बाय डिफ़ॉल्ट एक मूविंग एवरेज यहाँ पे अपीयर हो जाता है। जो ब्लू लाइन आप देख रहे हो, this is moving average. एक छोटा सा एक पेक्यूलियर एक ऑब्जर्वेशन कह लो, ये आप देख रहे होगे कि जैसे जैसे कैंडल्स ऊपर जाते हैं मूविंग एवरेज भी उसको फॉलो करता है।
Moving average is a lagging indicator, leading indicator नहीं है। तो ये दो चीज़ों के बारे में आप ये समझ लो कि दो टाइप की मार्केट में चीज़ें होती हैं। एक एक इंडिकेटर्स होते हैं लीडिंग इंडिकेटर, जो आपको थोड़ा सा एडवांस में बताते हैं कि क्या हो सकता है। तो moving averages are not leading indicators, they are lagging indicators, क्योंकि ऑलरेडी कैंडल अगर यहाँ है तो आपको इस वैल्यू का कैलकुलेशन होने के बाद आपका मूविंग एवरेज बताएगा कि हाँ भाई ये मार्केट ऊपर जा रहा है। लेकिन फिर आप बोलोगे कि इसका यूज़ क्या है, तो भाई यूज़ बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जो फेक ब्रेकआउट्स हैं उससे आपको मूविंग एवरेज बचाता है। और जनरली इंट्राडे ट्रेडिंग या फिर 10 मिनट 5 मिनट के ट्रेडिंग में मूविंग एवरेज का बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं है। आप अगर ये 15 मिनट में ना देख के इसको अगर डेली टाइम फ्रेम में देखोगे तो आपको मूविंग मूविंग एवरेज काफ़ी अच्छा व्यू देता है। एक जनरल देखो, किसी क्लास थ्री या क्लास फोर के भी बच्चे को आप अगर बताओगे तो जब जब जो कैंडल्स हैं दूर जाते हैं मूविंग एवरेज से, then they are kind of attracted to the moving average. बहुत ज़्यादा जब दूर चला गया है मूविंग एवरेज से, जो कैंडल्स हैं, जो भाव है, तो वो भाव वापस से मूविंग एवरेज की तरफ आना चाहेगा। तो यदि आप यहाँ पे हैं, मूविंग एवरेज से दूर हैं आप, तो एक टेंडेंसी ये रहेगी कि एक बार ही मूविंग एवरेज के पास जाने की कोशिश करेगा, और हुआ भी यहाँ पे यही है। अदर साइड में भी आप जाओगे तो देखो ये एक बहुत एक आइसोलेटेड एक कैंडल सा यहाँ पे दिख रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि भाई यहाँ पे एक अच्छा एक गैप अप हो गया, कैंडल को मैं जूम कर देता हूँ, गैप अप हो गया तो यहाँ से एक ब्रेकआउट एक ही बार डंडे की तरह ऊपर चढ़ जाएगा, ऐसा नहीं होता है। तो मूविंग एवरेज आपको एक तरह से धरातल पे या फिर आपको एक फाउंडेशन पे रखते हैं। Never keep your hopes high. आपको ये पता चलेगा कि एक बेसिक मैक्रो लेवल पे कुछ आपके जो आउटलायर्स हैं या फिर कुछ ऐसे एक्सेप्शंस हैं, उनको आप कैसे इग्नोर कर सकते हो। और ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है ना कि रिटेल ट्रेडर्स जब हर कोई बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स सेल करने के फिराक पे रहते हैं, तब इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के विरुद्ध जो रिटेलर्स हैं वो बाई करते हैं। तो there should be a fool person. मैं फूल थोड़ा स्ट्रॉन्ग वर्ड हो जाता है यहाँ पे, बट मैं और आप हम सब फूल्स बन जाते हैं जब भी इस तरह का मूवमेंट होता है। एक बड़े ऐसे ग्रीन कैंडल को भाई आप देखोगे और आप घुस जाओगे लॉन्ग पोजीशन लेके, लेकिन जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है उनको ये पता है कि दो तीन चीज़ें वो देखेगा। एक कि ये पिछले टॉप के करीब पहुंच ही रहा है तो फिर this is not the right time to buy, rather this is a very good time to sell. <clears throat> तो आप जब सोचेंगे कि बाई करने का समय है, तब जो बड़ा हाथी है, जो बड़ा शार्क है, वो सेल करने का सोचेगा। क्यों? क्योंकि उसके पास स्किल है मूविंग एवरेजेस को देख के ये समझने का कि जब जब मूविंग एवरेज से एक अच्छा substantial, that could be a percentage, suppose दो परसेंट, आप अपना एक ट्रेडिंग रूल बना लिए कि दो परसेंट अगर दूर है मूविंग एवरेज से जो भाव है वो, तो एक करेक्शन आएगा और मार्केट जो है वहाँ से ऊपर जाएगा। तो अगर ये सिंपल रूल भी यदि कोई बना लेता है कि जब भी दो, दो परसेंट का या तीन परसेंट का अगर गैप आ गया, gap between the moving average and the price, closing price ले लो आप कैंडल का, ठीक है, ताकि एक यूनिफॉर्म रूल आपका बना रहे। तो जब जब ऐसा एक इवेंट होता है तो एक पुल बैक आता है और वो आपको मूविंग एवरेज के करीब लेके आता है। तो ये सिंपल सी चीज़ें हम सुनते नहीं हैं, समझते नहीं हैं, और अलग-अलग यूट्यूब चैनल्स में लोग बोलते हैं बाई करो बाई करो, तो लोग जोश में आ जाते हैं, बाई करते हैं। तो खैर ये एक बेसिक फाउंडेशन मैं बता दिया कि मूविंग एवरेज जो होता है वो होता है लैगिंग इंडिकेटर, ठीक है। अब एक और मूविंग एवरेज मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ, मैं बताऊंगा कि मैं क्यों कर रहा हूँ। अच्छा, उससे पहले इसका जो कोऑर्डिनेट है इसको हम चेंज करते हैं, लेंथ को कर देते हैं भाई 20, और अब करते हैं एक और इंडिकेटर ऐड। फिर से यहाँ पे टाइप करेंगे हमें मूविंग एवरेज, और ये आ गया दूसरा स्टाइल। इसका कलर चेंज कर देते हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो जाओ। इसको कर देते हैं ग्रीन। ग्रीन दिख रहा है अच्छे से, ठीक है, लाइट ग्रीन कर देते हैं, अब तो दिख रहा है। अब इनपुट में डाल देते हैं। तो अभी हमने सेट कर दिया है मूविंग एवरेजेस दो टाइम फ्रेम, टाइम फ्रेम नहीं, दो स्केल्स पे, एक है 20 मूविंग एवरेज और एक 10 मूविंग एवरेज। अब जब भी 10 मूविंग एवरेज क्रॉस करेगा 20 मूविंग एवरेज को जिस डायरेक्शन में, जब जब ऐसा क्रॉसओवर होता है एक नया ट्रेंड आता है। आप देखोगे कि 10 मूविंग एवरेज जब क्रॉस किया 20 को ऊपर के साइड में, तो वहाँ से एक अप ट्रेंड मूव हो गया। तो इस पॉइंट पे अगर आप घुसोगे तो लगभग अगर आप टारगेट रखते हो एक डेढ़ दो परसेंट का, ये है daily time frame, daily candles, तो आप दो ढाई परसेंट में आउट हो सकते हो। अगर आप एक रूल बनाते हो दो परसेंट पे भाई मुझे आउट होना है जब जब क्रॉसओवर का इंडिकेशन मिल रहा है मुझे इस पॉइंट पे, तो ये पॉइंट पे यहाँ पे अगर आप एंटर करते हो दो ढाई परसेंट में आप आउट हो सकते हो। वैसे ही अच्छा ये सारा कुछ हो रहा है, अब इसके ऊपर कितना भी जा रहा है वो आपको कोई मतलब नहीं है उससे। वापस से जब जो ये यहाँ इस पूरे पीरियड में यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक पंद्रह दिन आपको कुछ नहीं करना है, ग्यारह दिन आपको कुछ नहीं करना है। क्यों? क्योंकि क्रॉसओवर दोबारा नहीं हुआ है, छोटे टाइम फ्रेम का बड़े टाइम फ्रेम को काटना नहीं हुआ है आगे। तो जब ten day moving average twenty day moving average को हम नीचे साइड में काटेगा इस पॉइंट पे, तो आप शॉर्ट सेलिंग करोगे, या फिर ऑप्शंस हैं तो उनका आप पुट खरीद सकते हो, या फिर कॉल स्प्रेड बना सकते हो। मतलब आपका डायरेक्शन है नीचे जाने का, तो अब कॉल स्प्रेड्स क्या होता है, पुट्स क्या होते हैं, या फ्यूचर्स को आप शॉर्ट कैसे करते हो, ये सारी चीज़ें जो नए लोग हैं उनके लिए बहुत कॉम्प्लेक्स होगा, बट मैं क्लियर करूँगा जैसे जैसे वीडियोस आगे मैं बनाता जाऊँगा। बस इतना ध्यान रखिए कि इस पॉइंट से आप बेरिश आपका व्यू रहेगा, तो आप बेच के पैसा कमाएंगे, आप शॉर्ट सेलिंग से इस पार्ट पे पैसा कमा सकते हैं। यहाँ पे भी आपको क्या करना है, आपको बस जैसे ही ये कंफर्म होता है, ये कैंडल ऐसे क्लोज हो गया इसके नीचे, इस पॉइंट पे आप एंटर ले लोगे और दो परसेंट आपको बना लेना है, दो परसेंट, उससे ज़्यादा नहीं बनाना है। क्यों? क्योंकि हिस्टोरिकली क्रॉसओवर्स का लाइफ बहुत लंबा नहीं होता है। मैं बोल रहा हूँ कि सिर्फ क्रॉसओवर पे आपको ध्यान देना है, तो आप दो परसेंट लेके फिर से निकल जाओ ना, दोबारा फिर वेट करो कि वापस से क्रॉसओवर कब होता है ऊपर। इस पॉइंट पे भी यदि आप कंफर्म घुस जाते हो और देखो अगर आप मेजर करते हो इस पॉइंट पे, यहाँ से यहाँ तक लगभग लगभग आपका 1.7% के आसपास मिल गया है, एक हैंडसम अमाउंट है। और जब भी ये सारे ट्रेड्स होते हैं आपका स्टॉप लॉस आपका एंटरिंग प्राइस होना चाहिए। तो वापस से ये अगर इसे काट रहा है तो नो डाउट आपका स्टॉप लॉस हिट होगा और आपको सेम जितने में आपने एंटर मारा है उतने में आपको एग्जैक्ट मारना है। तो दो परसेंट ज़्यादा ग्रीडी टारगेट नहीं होता है। आपको बस इतना करना है कि जब छोटे टाइम फ्रेम का जो मूविंग एवरेज है वो बड़े टाइम फ्रेम के मूविंग एवरेज को क्रॉस करता है तो उस पॉइंट पे आप या तो लॉन्ग या तो शॉर्ट ऑर्डर एग्जीक्यूट करते हो। लॉन्ग ऑर्डर तब करोगे एग्जीक्यूट जब छोटे टाइम फ्रेम का बड़े टाइम फ्रेम को ऊपर के साइड में क्रॉस ओवर होता है। दूसरा ये कि छोटे टाइम फ्रेम का अगर क्रॉस ओवर हो रहा है बड़े टाइम फ्रेम को और वो नीचे तरफ हो रहा है तो फिर आप शॉर्ट सेलिंग करोगे। तो मोटा मोटा ये होता है फंडा, यहाँ तक कि हर कोई आपको बताएगा। पर इसके पीछे का फंडा क्या है और कब मूविंग एवरेज Exponential वाला यूज़ करना चाहिए और कब जो है Simple Moving Average कर सकते हो यूज़, इसके बारे में मैं एक्सेल से आपको समझाता हूँ। तो चलो चलते हैं एक्सेल पे, काम आसान करते हैं आपका। देखो कुछ मैंने वैल्यूज़ यहाँ पे उठाए हैं और ये किसी एक स्टॉक का प्राइस है, ओपन हाई लो क्लोज, जो कि कैंडल्स पे रहता है। इसको बोलते हैं टाइम सीरीज डेटा। तो मेरे सारे वीडियोस में आपको थोड़ा क्वांट का टच मिलेगा क्योंकि मैं खुद भी एक क्वांट बैकग्राउंड का हूँ, नंबर्स के साथ मैं खेलता हूँ। मेरा बैकग्राउंड भी काफ़ी सारा मेरा ट्रेनिंग जो है क्वांट्स के इर्द गिर्द हुआ है। तो मैं चाहता हूँ कि अगर आप मेरे वीडियोस देखते हो तो आपका फंडामेंटल एकदम रॉक सॉलिड होना चाहिए। उसके बाद ऐसा है कि आप अगर दुनिया का सबसे टफ एग्जाम भी दे रहे हो, वहाँ पे अगर आपको कोई पूछता है कि भाई Exponential Moving Average क्या है, Simple Moving Average क्या है, तो आप सीना ठोक के बता पाओ मेरा वीडियो देख के कि भाई मुझे पता है। तो देखो अब Exponential Moving Average और मूविंग एवरेज दोनों का कैलकुलेशन मैं आप लोगों को समझाता हूँ। टेन डे मूविंग एवरेज को हम यहाँ कैलकुलेट करते हैं तो कभी भी क्लोजिंग प्राइस जो होता है उसी को आपको फोकस करना है। तो ये जो ग्यारह वैल्यूज़ दिख रहे हैं आपको रो नंबर टू से लेके रो नंबर इलेवन तक, तो जिन लोगों को थोड़ा बहुत एक्सेल के बारे में आइडिया है और जिनको नहीं है वो भी अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ पे एक अच्छा डिमॉन्स्ट्रेशन यहाँ पे मैं देता हूँ। तो हम दसवें सेल पे आते हैं, ऊपर से दस वैल्यूज़ यहाँ तक होते हैं। ये देखो काउंट इसका अगर आप देखोगे तो टोटल दस फील्ड्स यहाँ तक हैं। तो इस पॉइंट से ही हमारा कैलकुलेशन चालू होगा यदि आप Simple Moving Average टेन का कैलकुलेशन कर रहे हो, एस एम ए टेन, ये हमने लिखा है एस एम ए टेन।
ठीक है, तो ये इस पॉइंट से नीचे, इस पॉइंट से ही स्टार्ट होगा। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है कैलकुलेट करने का, तो वो फार्मूला ये होता है, इसको पहले थोड़ा सा कलर कर लेता हूँ ताकि हाँ आपको समझ में आए कि काउंटिंग यहाँ से चालू होती है। तो फार्मूला ये होता है कि मूविंग एवरेज पहला आपको जो कैलकुलेट होगा वो पुराने जो 10 वैल्यूज़ हैं उनका एवरेज रहेगा। तो is equal to average, average of all these 10 values. अब आप एंटर मारिए, इसको ड्रैग करोगे और नीचे तक जाओगे तो ये आ जाता है आपका Simple Moving Average के वैल्यूज़, सारे वैल्यूज़। तो अब आपके मन में ये क्वेश्चन आएगा कि Simple Moving Average यहाँ पे, यहाँ पे ये शुरू के 10 वैल्यूज़ जो हैं यहाँ पे क्यों नहीं होता है कैलकुलेट। तो मूविंग एवरेज का मतलब ही ये है कि जो भी मूविंग एवरेज जिस भी स्केल पे आप निकाल रहे हो, 10 पे 20 पे, उसका मतलब ये है कि जहाँ से भी आप पॉइंट ऑफ रेफरेंस स्टार्ट कर रहे हो वहाँ से अगले 10 वैल्यूज़ अगर आपके पास हैं या 20 वैल्यूज़, मूविंग एवरेज 20 भी हमने देखा है अभी चार्ट्स में, तो उन 10 वैल्यूज़ का एवरेज 11वें, अ, दिन आपको पता चलेगा। अगर ये डेली टाइम फ्रेम का क्लोजिंग है तो मूविंग एवरेज आपको यहीं से काउंट होना स्टार्ट होगा, क्योंकि इस पॉइंट पे ही आपके पास पुराने 10 वैल्यूज़ हैं और उनका एवरेज आप यहाँ पे निकाल रहे हो। अब आप बोलोगे इसमें और इसमें क्या अंतर है अगले दिन, यानी ये हो गया 11वां दिन, ये हो गया 12वां दिन। तो 12वें दिन में क्या हो रहा है भाई? तो 12वें दिन में ये हो रहा है कि हम पहले वैल्यू को अब छोड़ दे रहे हैं और दूसरे से लेके 10वें वैल्यू तक, तो दूसरे से लेके 11वें वैल्यू तक, तो ये भी टोटल 10, अ, वैल्यूज़ हैं, बट पहले को आप छोड़ दिए। अब यहाँ से यहाँ तक का जो एवरेज है वो आता है, मतलब sum of all these divided by 10, वो आपको यहाँ आएगा। वैसे करके फिर एक और वैल्यू, अ, छोड़ दोगे आप 7269, और फिर 7398 से यहाँ तक का जो सम है उसका एवरेज निकालोगे डिवाइडेड बाई 10, तो वो यहाँ आएगा। तो ये देख रहे हो यहाँ पे फॉर्मूला लगा हुआ है, ई टू से ई इलेवन का जो एवरेज है वो यहाँ पे आएगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक का जो एवरेज है वो यहाँ मिला, यहाँ पे आया ई थ्री से ई ट्वेल्व। तो ऐसे करते करते सारे जो 20 डे मूविंग एवरेजेस है वो यहाँ पे आए। वैसे ही आपको Simple Moving Average 20 अगर निकालना है तो आप क्या करोगे, यहाँ से लेके यहाँ तक आप टोटल देखो 20 वैल्यूज़, उसके आगे ये हो गया येलो साइन। अब इस जगह पे जो आपका एवरेज चालू होगा, average, average of actual closing prices, ठीक है, तो ये आ गया 7537। तो ये तीनों वैल्यूज़ के बीच में अंतर है, देखो 7814 ये है कैंडल का क्लोजिंग, कैंडल का क्लोजिंग है ये, ये है 10 डे मूविंग एवरेज का, अ, क्लोजिंग, ये है 20 डे मूविंग एवरेज का क्लोजिंग। तो आप अगर देखोगे यहाँ पे क्रॉसओवर कहाँ पे हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये सारी चीज़ें इसको विजुअली जब आप फिर यहाँ देखते हो तो आपको पता चल जाता है। तो जो ये हो रहा है इसके पीछे का साइंस मैंने एक्सप्लेन किया है।
तो अभी मैंने बताया simple moving average, exponential moving average actual में ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं लोग। उसका रीज़न है कि एक फैक्टर होता है स्मूथनिंग फैक्टर, जिसमें एक हम मल्टीप्लायर रखते हैं। ये एक फिक्स्ड वैल्यू एक हम कैलकुलेट कर लेते हैं, ये तो मैंने पहले से यहाँ पे कैलकुलेट कर रखा हुआ है। तो ई एम ए टेन अगर है ना, तो आप क्या करोगे, ट्वेंटी या टेन डे जो भी आप मूविंग एवरेज निकाल रहे हो Exponential, वो थोड़ा सा और ज़्यादा स्मूथनिंग इफेक्ट देता है और ज़्यादा मतलब स्मूथ हो जाता है as compare to simple moving average. क्यों? क्योंकि आप क्लोजिंग प्राइस को मल्टीप्लायर से मल्टीप्लाई करते हो और प्रीवियस डे का जो Exponential Moving Average है उसको आप वन माइनस मल्टीप्लायर से वापस से मल्टीप्लाई करते हो। ये थोड़ा आपको लग सकता है कॉम्प्लिकेटेड, बट सिंपल है। जैसे uh, इसको आप कैलकुलेट करोगे two divided by F two plus one. F two क्या है भाई? एफ टू है आपका टेन, जो कि टेन uh, आपका मूविंग एवरेज का जो फील्ड है वो, तो टेन प्लस वन, तो two divided by ten plus one ये हो गया, ठीक है। और अगर आप twenty day moving average exponential अगर निकाल रहे हो तो ये रहेगा two divided by twenty plus one, यानी two divided by twenty one. तो ये जो फैक्टर एक आएगा ये कांस्टेंट रहेगा, ये हर जगह यूज होगा। तो जैसे ये देखो, जब भी आप ये हो गया आपका क्लोजिंग डेटा और ये है आपका एवरेज। तो यहाँ से आप जब स्टार्ट करते हो तो यही सेम फंडा आपको लगाना है। क्लोजिंग प्राइस जो आपका पहले का है मल्टीप्लाई होगा मल्टीप्लायर से, क्लोजिंग प्राइस हो रहा है मल्टीप्लायर से, और ये मॉड्यूलो यहाँ पे लगा हुआ है एफ थ्री पे, एफ थ्री है ये पॉइंट वन एट वन एट है ना। तो ये हमें यहाँ पे लगाना है, प्लस आपका जो एफ थर्टीन है, एफ थर्टीन क्या है जल्दी बताइए। एफ थर्टीन है आपका ये वाला प्राइस जो कि एवरेज है अगेन ई टू से ई इलेवन। तो पहला वैल्यू आप ई टू से ई इलेवन का जो एवरेज है वो ले रहे हो, बट उसके आगे के वैल्यूज जो है ये सिंपल है, बट यहाँ से Exponential चालू होता है। तो ये जो वैल्यूज़ हैं ये आपको Exponential वैल्यू देते हैं। तो ट्वेंटी डे के लिए ये होगा, टेन डे में क्या हो जाएगा जल्दी बताइए कमेंट्स में। टेन डे के लिए ये होगा two divided by ten plus one, जो कि आएगा यहाँ पे two divided by ten plus one, two divided by twenty plus one आप करोगे तो ये आएगा वैल्यू। अब क्या होता है कि Exponential Moving Average को अगर आप प्लॉट करते हो Simple Moving Average के साथ साथ, तो ये हो गया आपका सेल नंबर एफ थर्टीन। अब सेल नंबर एफ थर्टीन के आगे आगे हम डाल के देखते हैं, ये एक और यहाँ पे कॉलम ऐड करते हैं, यह है इंसर्ट, और यहाँ पे हम E M A E M A ten, ten day moving exponential moving average को यहाँ पे प्लॉट करते हैं, जस्ट यहाँ से कॉपी पेस्ट करते हैं। तो ये जो सारे वैल्यूज़ हैं नीचे तक, इनको हम कॉपी पेस्ट करके देखते हैं। कंट्रोल सी और एफ थर्टीन ना, तो थर्टीन्थ वैल्यू पे यहाँ से हम पेस्ट करना स्टार्ट करते हैं, पेस्ट वैल्यूज़। तो आप देखोगे अभी के लिए थोड़ा इसको भूल जाओ, एस एम ए ट्वेंटी को आप भूल जाओ। अभी सिर्फ आपको मैं एक ही, अ, एक ही रेंज में, जैसे टेन डे मूविंग एवरेज है उसी में सिंपल में और Exponential में क्या डिफरेंस मिलेगा वो मैं आपको बता रहा हूँ अभी। तो इन तीनों को अगर आप ऑब्जर्व करोगे और एक्चुअली इसको अपन प्लॉट करके भी देख लेते हैं। कंट्रोल सी, एक फ्रेश कॉलम यहाँ पे ले लेते हैं और यहाँ पे वैल्यूज़ को पेस्ट करते हैं। तो ये हो गया क्लोजिंग, ये हो गया एस एम ए टेन, ये हो गया ई एम ए टेन। यहाँ तक क्लियर है? डाउट है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं मुझसे। अब अगला स्टेप ये है कि इन वैल्यूज़ को हम प्लॉट करते हैं। ग्राफ कैसा दिखता है इसका ये देखते हैं। <clears throat> तो देखो नीला जो ग्राफ है ये है क्लोजिंग प्राइस, नीला ग्राफ जो है वो है क्लोजिंग प्राइस, लाल वाला ग्राफ जो है वो ten day simple moving average और ई एम ए जो है वो है ten day exponential moving average. तो इन दोनों में थोड़ा आपको कुछ डिफरेंस दिख रहा है? यस और नो? यस, वो डिफरेंस इसीलिए दिख रहा है, देखो ट्रेंड आपको सेम मिलेगा, ये ग्रीन वाले लाइन में और ये रेड वाले लाइन में trend will be the same. Trend क्या है? ओरिजिनल जो भाव है ऊपर जा रहा है, ये भी धीरे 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 ऊपर जाएगा। ओरिजिनल भाव ऊपर जा रहा है, ये भी धीरे धीरे ऊपर जाएगा। जो भाव है क्लोजिंग प्राइस है वो नीचे जाएगा, तो ये भी इस पॉइंट से नीचे स्लोली स्लोली होना स्टार्ट हुआ। इस पॉइंट पे इफेक्ट और ज़्यादा प्रोमिनेंट हुआ है दोनों का। तो इन दोनों में कब कौन सा यूज़ करना है, तो देखो जो बहुत ही सेफ बंदा है, जिसको मतलब अपना प्रेसिशन बहुत ज़्यादा रखना है, अपना एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा रखना है और वो लॉसेस बहुत कम बियर कर सकता है, या ये कह सकते हैं कि रिस्क टेकिंग एबिलिटी जिसकी बहुत कम है वो Simple Moving Average use करेगा, और जिसकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी थोड़ी सी ज़्यादा है वो Exponential Moving Average का यूज़ करेगा। चाहे वो क्रॉसओवर हो टेन और ट्वेंटी का, चाहे सिर्फ मूविंग एवरेज पे बेस्ड आपको सौदा लगाना है तब भी। तो ऐसा क्यों है मैं बता रहा हूँ। Exponential Moving Average जो रिसेंट वैल्यूज़ हैं उनको और भी ज़्यादा वेटेज देता है due to the multiplier. Multiplier यहाँ पे आपने देखा है, मल्टीप्लायर का जो कैलकुलेशन है, तो इसमें क्या होता है कि जो रिसेंट वैल्यू है, जो अभी ये वाला जो रिसेंट वैल्यू है ना, इस पर ज़्यादा वेटेज आ गया है just because of this multiplier. और Simple Moving Average में क्या होता है कि एक नेकेड एवरेज इन सारे वैल्यूज़ का आप ले लेते हो, उसमें इस वैल्यू का ज़्यादा वेटेज नहीं है इस वैल्यू से, इस वैल्यू का ज़्यादा वेटेज नहीं है इस वैल्यू से।
सिंपल मूविंग में सब एक तरह से बराबर है। हाँ, आप इनका एक सिंपल एवरेज लेते हो। Exponential में जो रिसेंट है वैल्यू उस पर ज़्यादा फोकस रहता है, just because of this multiplier. तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आपको रिसर्च करना है तो आप अलग से भी इसमें रिसर्च कर सकते हो, बट जो प्रैक्टिकल पर्पस है मेरे हिसाब से आज मैंने वो चीज़ क्लियर कर दिया है कि ज़्यादा घुमावदार दिखेगा आपको Exponential मूविंग एवरेज के कर्व्स, ज़्यादा आपको जल्दी जल्दी इसमें अप्स एंड डाउन्स आपको दिखेंगे। और थोड़ा आप ये भी ऑब्जर्व करोगे कि जो मेन भाव है उससे और भी ज़्यादा तेज़ कोरिलेशन है ग्रीन वाले लाइन का, जो ईएमए है उसका, कंपेयर टू रेड वाला लाइन। देखो ये आराम आराम से है ना कछुए की चाल चलेगा रेड वाला, लेकिन जो आपका ईएमए है ग्रीन वाला लाइन वो काफ़ी जल्दी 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 काफ़ी मतलब रिलेटिवली जल्दी आपको चेंजेस दिखाता है। तो भाई जिसका ज़्यादा रिस्क एपेटाइट है वो क्या करेगा, Exponential मूविंग एवरेज पे जल्दी एंट्री लेगा, जल्दी एग्जिट भी लेगा, और हो सकता है कि उसका जो स्टॉप लॉस है वो भी जल्दी हिट करे। उसका रिस्क और रिवॉर्ड दोनों ज़्यादा है। सपोज वो दस रुपये का स्टॉप लॉस रखता है तो दस रुपये का उसका आ, वो भी होगा, टारगेट भी होगा। और जो Simple Moving एवरेज यूज़ कर रहा है उसका छः रुपये का रिस्क होगा और छः रुपये का उसका रिवॉर्ड होगा, क्योंकि उसको कंफर्मेशन का वेट करता है। जो Simple Moving एवरेज का जो यूज़र है वो कंफर्मेशन के लिए वेट कर रहा है। देखो ये बंदा इस पॉइंट पे घुस जाएगा, इस पॉइंट पे शायद घुस जाएगा, ये देख रहे हो यहाँ हल्का सा एक ऊपर जाता हुआ उसको दिख रहा है। इस पॉइंट पे एक फ्लैट से ये धीरे धीरे ऊपर आ रहा है, इस इस पॉइंट पे ये ऊपर आ रहा है। लेकिन ये बंदा ये बंदा हो सकता है कि इस पॉइंट पे घुसे, इस पॉइंट पे घुसे, तो घुसने में भी ये देरी करेगा Simple Moving एवरेज वाला, और निकलने में भी ये देर से निकल पाएगा और थोड़ा सा कम प्रॉफिट होगा इसे। ये हो गया बात। Exponential वाला बंदा जल्दी ऊपर जाएगा और हो सकता है उसका स्टॉप लॉस भी जल्दी हिट हो। तो देखो प्रोज एंड कॉन्स दोनों है। अब आपके ऊपर है कि आप एक या डेढ़ परसेंट लेना चाहते हो टारगेट और एक डेढ़ परसेंट ही आप अपना स्टॉप लॉस रखना चाहते हो, या फिर आप दो ढाई परसेंट अपना रिस्क रिवॉर्ड यानी स्टॉप लॉस और टारगेट टारगेट रख सकते हो, तो वो आपके ऊपर है। और बाकी टेन डे मूविंग एवरेज और ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज दोनों के क्रॉसओवर्स जो हैं, दोनों ही इंडिकेटर्स, चाहे Exponential मूविंग एवरेज चाहे Simple Moving एवरेज, इन दोनों में ये दोनों ही क्रॉसओवर के फंडे काम आते हैं। जो कि यहाँ पे आप अगर देखो, ये दोनों अभी याद होगा आपको, दस मिनट पहले हमने यही डिस्कस किया था कि ये दोनों मूविंग एवरेजेस हैं सिंपल वाले, इन दोनों को आप Exponential करके देखो, जस्ट ये Exponential कर दो और इसको भी आप करोगे Exponential, तो आपको ज़्यादा चेंजेस नहीं दिखाई देंगे। हल्का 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 ग्राफ चेंज होता है, लेकिन बेसिकली मोटा मोटा वही हो रहा है। और बाकी फाइन ट्यूनिंग में जो एडजस्टमेंट हो रहा है वो आपको उतना इम्पैक्टफुल नहीं दिखेगा, लेकिन आप ग्रैनुलर लेवल पे अगर देखोगे और अंदर पे जाके देखोगे तो आपको एंट्री और एग्जिट का वही जो मैंने बताया टाइमिंग चेंज हो जाएगा। बट हाँ, क्रॉसओवर बराबर इसमें भी मिलेंगे, क्रॉसओवर और जल्दी मिलेंगे आपको पता चलेंगे Exponential वाले केस में compare to simple moving average. तो I hope काफ़ी क्लियरली मैंने कवर किया इन सारी चीज़ों को और होप आपको मज़ा आए।
ठीक है, बने रहिए, बस आपका प्यार आपका साथ बना रहे, आगे और अच्छे वीडियोस में लाता रहूँगा। Thank you, thank you so much, bye bye.